हेलो स्टूडेंट कैसे हो आप सब अब देखो हम कलाश 12 की बात कुरू में तो कलाश 12 के अंदर अब तक हम कर चुके हैं 3 to 5 चेप्टर तीन से लेकर 5 तक के चेप्टर कर चुके हैं ये वाड़े जो चेप्टर थे 3 to 5 ये वाड़े सभी क्या थे एक ही उसके थे मैट्रिक्स फॉम के थे तो तीनों आपस में क्या थे रिलेटिड थे तो तीनों ये वाड़े जो चेप्टर हैं बिल्कुल एजी चेप्टर होते हैं इनमें जो कोस्टन होते हैं वो फिक्स होते ह तो ये बड़ा जो है कुन मैट्रिक्स के त्रेक के वाड़े जो है इनके बाद अब लेके चलते हैं को चैप्टर नमबर 6 पे जो है continuity and differentiability तो continuity and differentiability आपने class 11th के अंदर chapter नमबर 13 था उसमें हम continuity और differentiability का छोड़ा सा time और चुके हैं यह थोड़ा ज़्यादा किया था मैं नहीं यह लास्ट की एक दो अक्सरसाइज में ही किया था तो यह था पर एक किसी पॉइंट के ऊपर हैं जिसको fx से denote करते हैं is continuous continuous at x की value कुछ भी यहां सकती है at x is equal to me 1 2 3 4 यहां पे कोई fx आपको function given होगा और वो continuous check करना होगा at x is equal to me कोई भी यहां पे हमारे पास value हो सकती है जैसे 1 2 3 4 कुछ भी value real number में यहां पे कुछ भी हो सकता है और fx कोई function हो सकता है उसको उमिद check करना होगा है कि यह continuous है या नहीं है last time भी हमने continuous का topic थोड़ा सा पढ़ चुके हैं class 11 के अंदर अगर मैं बात करूँ जैसे मैं इक पास fx कोई function ले लेता हूँ fx कोई function ले लेते हैं कि fx is equal to me x is less than equal to less than 0 ले लेते हैं less than 0 के लिए मैं function less than equal to 0 के लिए 1 ले ले लेता हूँ और एक ले लेता हूँ greater than 0 1 के लिए ले लेता हूँ 2 तो अगर मैं इसको graph पे उपर ड्रा करूँ अगर इसको graph पे ड्रा करें तो ये वड़ा 1, 2, 3, 4 ये x axis और x dash ये negative minus 1, minus 2, minus 3, dash dash इस परकार से यहाँ पे 1, 2, 3, 4 ये minus 1, minus 2, minus 3 तो ये वड़ा y और y dash तो यहाँ पे देखो जब हमारे पास x की value less than equal to के है 0 तो function की value कितने आती है 1 आती है less than equal to कितना है मारे पास 0 है तो यहाँ पे देखो जब less than equal to 0 है जब हमारे पास जो x है वो less than 0 है 0 से कम वाड़ी बात करूं में यहाँ पे 0 है और 0 से कम इस्तरफ हो जाएगा तो इसकी value कितनी है 1 है और दूसरा हम चेक करें अगर x is greater than 1 अगर x जो है greater than 1 है तो हमारे पास value answer कितना आता है 2 तो fx जो होता है यह वाड़ा हमारे पास y की value होती है fx जो होता है y की value जब x की value x greater than 1 है तो x y की value कितने आती है 2 आती है y की value 2 तो यह वड़ा हमारे पास function बन जाता है एक तो function जब हमारे पास left end अब हमारे पास दो परकार की limit होती है एक तो होती है left end limit और एक होती है right end limit इन दोनों को check करना होता है कि यह दोनों बराबर है या नहीं है तो left end limit पे हमें चेक करना होता है और right end limit पे 0 से अगर देखो left end limit में तो क्या होता है कुछ भी values अगर मान लो 0 है तो 0 से कुछ कम और right end limit में क्या होता है 0 जैसे कुछ है 0 है तो 0 से कुछ पलस तो यहाँ पे 0 या अगर limit जो भी है उसी हिसाब से हमारे पास change होता रहेगा 0 से कुछ कम h माल लेते हैं और कुछ ज्यादा h positive माल लेते हैं तो यहाँ पे ऐसे हमें left hand side पे तो हमारे पास ये बड़ा हो गया और right hand side के उपर क्या बने गया हमारे पास right hand limit के अंदर क्या हो गया हमारे पास 2 आ गया है तो क्या ये function continuous होंगे ऐसे function हमें चेक करने होंगे ये मैं graph बना रहा हूं बस इसी के लिए आगे जो question करेंगे हम वैसी simple solve करेंगे left hand limit के लिए और right hand limit के लिए तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ एक छोटी शी बात आपको बताना चाहता हूं बस उसके बाद हम अगर question इसके जो question है एक भी question आप से नहीं रहेगा बिल्कुल easy question है और सारे question आप खुद कर दोगे तो देखो हमारे पास जब हमारे पास कोई भी function at x is equal to में 1 या x is equal to में 2 x is equal to में माइनस 3 अगर ऐसे कुछ function दे रखे हैं तो अगर हमारे पास एक तो ऐसे function मिलेंगे आपको और एक मिलेगा x is equal to not equal to 2 x is equal to not equal to 3 और एक मिलेगा आपको x less than 3 और x greater than 3 less than equal to 3 और greater than 3 अगर इस type के अगर question मिले इस type के जब question मिलेंगे जब not equal 2, not equal 3 अगर ऐसे question मिलेंगे तो उन question के अंदर हमारे पास left end limit और right end limit चेक करने होती है और जब हमारे पास add x is equal to 1 या 2, 3 अगर simple दे रखे हैं तो उसमें left और right end limit हमें check करने की कोई जूरत नहीं है left और right end limit किसमें check करने की जूरत होती है जब हमारे पास या तो not equal का sign दे रख्या हो, या फिर क्या हो, इनके बीच में क्या हो, less than और या greater than के symbol हो, तब ही हमें ये वाड़े limit में check करने होती है, नहीं तो हमें क्या है, simple solve करते हैं, देखो अब दो ही परकार के मैं question दाया है, एक में तो क्या है, equal दे रख्या, at x is equal to 1 दे रख्या है, और एक में क्या दे रख्या है, x is not equal to 2 दे रख्या है, तो देखो, दोनों परकार से मैं question करवा देता हूं, जब ये हो और ये हो, तो कैसे हम इनको continuous check करते हैं, तो अब हमारे पास topic है continuous check करनेगा, तो देखते हैं question, तो पहला question दे के चलाओं, मैं बहले question के check the continuity, continuity check करना है, fx function दे रख्या है, fx is equal to a function हमारे पास है, 2x plus 3, ये वड़ा function है, और add x is equal to me 1, 1 पे हमें check करना है, तो देखो वेहन, या फिर लिख सकते हैं, put x is equal to me 1, अगर हम x की जगे 1 रखते हैं, तो ये क्या बने जाएगा, f of 1, जहां जहां x है, वहां पर क्या रखतेंगे 1, तो ये आजाएगा 2 multiply, 1 plus में 3, तो ये आजाएगा 2 plus में 3, ये हमारे पा पास add x is equal to me 1 दे रख्या है, तो left end limit और right end limit लेने का कोई यहाँ पर question नहीं है, तो देखो अब हमारे पास अगर function fx, limit के रूप में अगर लिखे हैं, अगर limit के रूप में लिखते हैं, तो f limit of x 1, x जब limit कितनी है, 1 है, और जो function हमारे पास fx है, is equal to me, is equal to me, limit of x 10 to 1, जब function 2x plus में 3 है, देखो एक तो हमें चेक करना होता है, इन question में हमें जब हमारे पास equal का sign है, तो दो परकार से चेक करना होता है, एक बार तो सिद्ध ही क्या रख दे, 1 रख दे, एक बार limit के रूप में 1 रख के चेक करते हैं, तो limit के रूप में चेक करें, तो यहाँ पर जब हम limit put कर देते हैं, तो limit यहाँ से, यहाँ पर limit हम यहाँ पर put कर देंगे, तो लिखने की कोई जूर्द नहीं है, तो यहाँ से क्या जाएगा, 2 पलस 3 कितना जाएगा, 5, तो जब हमने चेक किया, कि fx 1 जो है, 1 पर भी 5 है, और limit जब हमारे पास fx की put की 1 तो अभी कितना आया है, 5 है, तो f limit of fx limit of 1 is equal to f1 is equal to 5, तो then हम कह सकते हैं, it is continuous function, continuous function, यह कैसा function हो गया हमारे पास, continuous function हो गया, तो देखो जब हमारे पास ऐसी question आते हैं, equal वाले question आते है, at x is equal to my 1, तो यहां पी देखो, एक बार तो 1 put करना है, एक बार limit of 1 put करके देखना है, तो यह दोनों अगर बराबर आ जाती है, limit of 1 और limit fx, fx की जगे 1 रखा है, यह दोनों अगर equal आ जाते हैं, तो यह continuous function हो जाएगा, ऐसे ही इसका second part है, second part में भी क्या है, एक बार तो minus 3 पे चेक करना और एक बार 5 पे चेक करना है, तो I think आप कर लोगे एक बार minus 3 पे और एक बार 5 पे, या फिर चेक कराके दिखाऊं, ऐसे ही एक बार क्या करना हमें, जो function है, fx जो function है मारे पास, वो है 5x minus 3, और at x is equal to my में क्या पुट करना है, minus 3, put x is equal to my minus 3, तो fx की जगे कि आजाएगा, minus 3, तो 5 multiply minus 3, minus 3, तो यह कितना आजाएगा, इसकी multiply करेंगे, plus minus कितना आजाएगा, minus 15, 5, 3, 15, minus 3, कितना आजाएगा, minus 18, ऐसे ही फिर हम करेंगे, limit of, limit of, यहाँ पे at x is equal to my minus 3, यह जो limit है, हमारे पास है, x minus 3 limit है, fx function है, हमारे पास, यहाँ से limit अगर हम put करेंगे, तो limit x 10 to minus 3, तो limit के लिए बीच में क्या होता है, arrow का sign दिखाना होता है, बीच में जब यहाँ पे तो क्या है, equal लेके चलते हैं, लेकिन यहाँ पे जो होता है, वो arrow से दिखाते हैं, x arrow और फिर minus 3, तो यहाँ से अगर हम put करें, तो function हमारे पा जहाँ से आजाएगा हमारे पास minus 15 और minus 3, यह भी क्या आजाएगा minus 18, तो इसको हम कह सकते हैं, यह भी कैसा function है, continuous function है, तो यह तो जो हमारे पास है, यह simple type के question है, next question अगर मैं करवाँ आपको, तो next बड़े question देखो एक बार, जब हमारे पास not equal to 0 की बात आए, उस time पे question कैसे करते हैं, तो यह देखो, जब find the, find continuity, continuity चेक करने हैं, इसके उपर at x is equal to में 2, x is equal to में 2 पे हमें चेक करने हैं, और fx function is equal to में यह दे रख्या है, x square minus 4, x minus 2, not equal to 2, not equal का sign आगया, देखो, जो हमारे पास left hand limit और right hand limit लेते हैं, किसमें लेते हैं, जब not equal to 0 होता है, और f, find x is equal to में 2, जब x की value 2 है, तो यह 0 function है, तो यह तो make given है, कि हमारे पास क्या है, कि जब हमारे पास, find x is equal to में 2 है, तो limit console कितना आया है, 0 आया है, तो हमारे पास अब check करना है, left hand limit, left hand limit चेक करेंगे, क्योंकि हमारे पास क्या है, यह not equal to 0 है, तो इसमें 2 परकार के limit बढ़ेंगे, एक तो क्या हो जाएगा, यह जो हमारे पास 2 है, इससे not equal की बात हो रही है, कि यह x की value 2 नहीं है, x की value 2 नहीं है, मारे पास, इस question के लिए x की value 2 नहीं है तो x की value का 2 नहीं है या तो इससे कम हो सकती है या फिर इससे ज्यादा हो सकती है यह चेक करने होती है तो एक बार तो हमें left hand limit लेके चलने होती है एक बार right hand limit लेके चलने होती है क्योंकि यहाँ पे दे रखे है not equal to 2 दे रखे है यहाँ पे x का मान 2 नहीं हो सकता तो अगर 2 नहीं हो सकता तो या तो इससे कम हो सकता है या फिर इससे ज़्यादा हो सकता है एक बार तो कम के लिए लेकर चलें left hand limit तो left hand limit के लिए क्या हो जाता है limit, limit change हो जाती है x tend to 2 minus h के रूप में जो कुछ कम होती है मतलब यहां से 2 नहीं हो सकती कि तू से कुछ कम हो सकती है, कुछ कम कितना हो सकती है हम मान लेते हैं वह एच कम हो जाती है, और function fx fx is equal to में देखो हमारे पास function हमारे पास ये है पहले हम ये भी लिख सकते हैं कि ये जो हमारा function है पहले हम इस function को दिखा सकते हैं ये वड़ा जो function है उपर ये वड़ा पूरा जो है हमारे पास ये question दिख देना उसके बाद इसके अंदर दो परकार के लिमिट हो सकती है तो दोनों परकार के हम सोल करें तो पहले आप लोग ये बड़ा जो है पूरा डिटेल यहां लिख देना उसके बाद left hand limit लेके चलेंगे तो left hand limit के अंदर function limit जो है मारे पास बू कितनी है x tend to 2 minus h ये लिमिट है तो यहां पर ये लिमिट है तो अब हमारे पास function कितना है x square minus 4 x square minus 4 और x minus 2 देखो ये बाड़े जो question है वो तो ऐसा है जिसके अंदर हमारे पास not equal to 2 दे रख्या है वो function एक ही है जब हमारे पास greater than equal to चलो वे कोशन अलग है लेकिन एक बार not equal वाड़े में देखते है तो function ये हो जाएगा अब हमारे पास limit यहां से अगर मैं बात करूँ a square minus b square का पर्मूला अगर आपको पता है एक बार a minus b होता है और एक बार a plus b आ जाता है तो यहां से इसको क्या लिख सकता हूँ मैं टोका square लिख सकता हूँ टोका square तो यहां से क्या बन जाएगा क्योंकि यहां पे देखो कितना था 4 था तो 4 को क्या लिख सकता हूँ मैं टोका square लिख सकता हूँ next line में आप बना सकते हैं जब तक हम limit ने input करेंगे तो limit ऐसे ही चलती रहेगे और यहाँ से क्या जाएगा x minus एक बार तो 2 और एक बार x plus 2 क्योंकि यहाँ पर क्या जाएगा यह वड़ा formula यूज हो जाएगा यह वड़ा bracket में दिखा सकते हो और नहीं तो कोई जूनत नहीं है x minus 2 अगर आपको याद रह जाए तो यह वड़ा formula यहाँ bracket में दिखा देना एक बार यह इससे cancel हो जाएगा तो बचगे x plus 2 तो limit चल रही हमारे पास x tan to 2 minus h अगर मैं यहाँ पर अब limit रख सकता हूँ अगर आप limit रखेंगे तो limit change हो जाएगे h tan to 0 में तो यहाँ पर हम लिकित रख देते हैं 2 plus h plus 2 तो यहाँ पर मैंने क्या रख दिया sorry 2 minus h यहाँ से x की जगे मैंने क्या रखना है 2 minus h plus 2 तो यहाँ से मैंने limit रख दी है तो यह कितना आजाएगा 4 और h tan to मैं रख दूँ 0 जी कितना आजाएगा फूर आजाएगा limit रखने के बाद हमें limit दिखाने की कोई जूरत नहीं है यादक देखो अब देखते हैं right hand limit तो right hand limit के लिए हम solve करते हैं rHL right hand limit लेके चल रहे हैं तो limit जब right hand limit होगी तो limit change क्या हो जाएगी 2 plus h में change हो जाएगी टू पलस एच ये वाड़ी लिमिट हो जाएगे और फंक्षन हमारे पास क्या है अब भी एक स्क्वेर माइनस फूर उपोन में एकस माइनस टू अब भी हमारे पास फंक्षन यही रहेगा क्योंकि यहां पर और कोई तो फंक्षन है नहीं नोट इक्वल टू है लेकिन फंक्षन तो मारे पास यही एक एला एक फंक्षन दे रखा है तो एक बार तो लेस देन पूट कर रहे हैं एक दर एक बार गरेटर देन तो यहां से देखें बिलकुल सेम यहां तक सोलूशन हो जाएगा और जब हम टू पलस टू पलस हैच तो पूरा सोल करें तो देखो यहां से जब लिमिट हम यहां से छोल हो जाएगा ऐक स मांइस टू और एक बार आदेगे एक तू चल रहहा है और लिमिट credit test टू पलस एट यहीं चल रही है तो यही सिक एपलस हो जाएगा तो बचका एक स्पलस टू और लिमिट हम उठ कर देंगे तो limit change किसमे हो जाएगी h 10 to 0 में आगे वड़ा जो होता है अगे वड़ा विफंक्षन चल रहा है साथ की साथ उसको लिखना चाते है तो उसकी भी limit जैसे इसकी change हो रही है वैसे ही इसकी भी change होती चली जाएगी अब यहां से देखो अब हमारे पास x plus 2 है x प्लस 2 और limit हमने क्या रखनी है x की जगह limit रखने के बाद यह h में बदल जाएगी x की जगह में क्या रखना है 2 प्लस h 2 प्लस h 2 क्योंकि यहां पे क्या था x प्लस 2 x की जगह रख दिया हमने 2 प्लस h तो यहां से कितना आ जाएगा 2 और 2 कितना जाएगा 4 और h की जगह में के तनी रतनी है जीरो तो H की जगे में रख देता हूं जीरो ये भी कितना आ जाएगा फोर तो ये भी हमारे पास कितना आ गया फोर आ गया देखो लेफ्ट एंड लिमिट और राइट एंड लिमिट तो बराबर है लेकिन हमें तीनों चीजे चेक करनी होती है और वेहन X is equal to me 2 और Fx जो है मारे पास F2 है वो कितना है जीरो है जब हमारे पास left-end लिमिट राइट एंड लिमिट पलस जितन जो वैल्यू में दे रखी है जिस पे हम चेक कर रहे है उसकी जो लिमिट है वो तिन्नों चेक करनी होती है क्या ये तिन्नों equal है अगर तिन्नों equal नहीं आती त क्या होती है हमारे पास continuous तो ये वाड़ा कैसा function हो जाएगा तो लिख सकते हम है हैंस यहां से देखो F अगर 2 की बात करूं ये वाड़ा जो है क्या वो equal है किसके left-end लिमिट के और क्या right-end लिमिट के ये चेक करना होता है अगर हमारे पास जो continuous इस तरह से चेक करना होता है तो उसमें क्या देखना होता है हमें तिन्नों चेक करने होते हैं ये वाड़ा equalist इनके नहीं है और ये दो नापस में equal है तिन्नों के तिन्नों गर equal होते तो continuous होता है तो etj node hence लिखनी कोई जूर्द नहीं है यहां से hence यहां लिख सकते हैं क्योंकि answer जो पूछा है वो उमार क्या है Discontinuous कुनशी भी बात आप लेख सकते हैं या तो आप discontinuous लेख सकते हैं या फिर continuous not continuous लेख सकते हैं क्योंकि देखो यह वाड़ी लीमिट यह तिन्नों क्या होनेच आपस में बराबर होती है तो हमारे पास हंखने continuous होता है नहीं तो discontinuous होता है तो मैंने दो प्रकार की question करा दिया आपको एक तो क्या होता है जब equal to one या two दे रख्या हो और एक बार not equal वाड़ा question दे रख्या हो तो दोनों पर कार गे उपर जो है में वही दुबारा से उपर वा जो एडिंग है वही लिखना था तो ये था मारे पास question number three question number four अपने आप try करना next video मिलते हैं धन्यवा धन्यवार दिजए झालों पर घब झालों पर खंग करना दो दो झालों जो है